जा रहा है। राजनीतिक पार्टियों का चुनावी प्रचार प्रसार चरम पर है और अब चर्चा है पांचवें चरण के चुनाव की। ऐसे में राजनीति से लेकर चुनावी जनसभाओं जैसे हर मुद्दे पर चर्चा हो रही। Bharat Samachar की टीम ने एक पूरा दिन डिप्टी सीएम केशव मौर्य के साथ गुजारा। क्या कुछ रहा पूरे दिन का जो अपडेट था वो आपको दिखाते हैं।
Bharat Samachar का चुनावी सफर लगातार जारी है। आज हम डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य के साथ दिन भर रहने वाले हैं। केशव प्रसाद मौर्य का चुनावी सफर लगातार जारी है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि आज हम इनके साथ दिन भर रहने वाले हैं। सर, आज कहां-कहां का इरादा रखते हैं, कहां-कहां प्रचार होगा?
चारों तरफ कमल का फूल, बाकी सब कुछ जाओ भूल।
नहीं सर, आज प्रचार के लिए कहां-कहां जा रहे हैं?
रैली भी जा रहा हूँ राहुल गांधी जी को हराने और प्रतापगढ़ जा रहा हूँ संगम लाल जी को जिताने।
चलिए, अब साथ में ये सफर जारी रहेगा। आइए मेरे साथ, ये गाड़ियां निकल रही हैं और सीधे अब हम लोग रायबरेली का रुख करेंगे। Bharat Samachar का चुनावी सफर लगातार जारी है। आज हम दिन भर केशव प्रसाद मौर्य जी, जो कि UTTAR PRADEsh सरकार में उप मुख्यमंत्री हैं, उनके साथ रहने वाले हैं। अब यहाँ से जो सफर है वो शुरू हुआ है रायबरेली और उसके बाद प्रतापगढ़ भी हम लोग जाएंगे और बात करेंगे उनसे। सर से बात करते हैं, शुरुआत करते हैं। सर, इतने दिनों से चुनाव प्रचार कर रहे हैं आप लोग, शुरू से लेके अभी तक सारे राजनीतिक दल लगे हुए हैं, किस जगह पे देख पा रहे हैं आप लोग अपने आप को? भारतीय जनता पार्टी कहाँ पे पा रही है?
देखिए, जो लक्ष्य भारतीय जनता पार्टी ने UTTAR PRADEsh की दृष्टि से रखा है, देश की दृष्टि से रखा है, UTTAR PRADEsh में 80 की 80 लोकसभा सीटें भारतीय जनता पार्टी अपने गठबंधन साथियों के साथ जीत रही है। देश में एनडीए 400 पार हो रहा है। जो नारा पूरे देश में अब की बार 400 पार, फिर एक बार प्रचंड बहुमत की मोदी सरकार, जो नारा पूरे देश में गूंज रहा है वह जन जन का नारा है और जो जन जन का नारा है वह सफलतापूर्वक आगे बढ़ रहा है। और मुझे पूरा विश्वास है कि माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाने की लड़ाई देश का गरीब लड़ रहा है, देश का किसान लड़ रहा है, देश का नौजवान लड़ रहा है, देश की माताएं बहनें लड़ रही हैं।
दस किलो राशन अब देने की बात चल रही है। मोदी जी पाँच किलो राशन दे रहे हैं लोगों को। ऐलान हो गया कि हम दस किलो राशन देंगे। कल मल्लिकार्जुन खड़गे यहीं पे लखनऊ में जो है वो प्रेस वार्ता किए Akhilesh Yadav के साथ और इस बात को कह के गए।
इसका मतलब है कि Congress चुनाव हार चुकी है। उनके राष्ट्रीय अध्यक्ष इस बात को स्वीकार करके लखनऊ में गए, ये अच्छी बात है। देश को 60 साल सत्ता में रह करके भूखे मारने वाली Congress पार्टी को शर्म नहीं आती है? देश के गरीब माँ बाप के बेटे ने गरीबों का दर्द समझा, उनको प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना का राशन देना शुरू किया, जिसके कारण आज कोई भूख से नहीं मर रहा है। दोनों समय भरपेट गरीब भी भोजन कर रहा है। और Congress तो लुटेरी पार्टी है, ये तो कोई योजना बनाती है तो 100 में से 15 पैसा प्रतिशत लोगों तक पहुंचाती है। 10 किलो का मतलब है इनका 10 किलो में से अगर जोड़ा जाए तो पाँच, ये 1.5 किलो मिलेगा लोगों को और 8.5 किलो तो ये स्वयं खा जाएंगे। इनका जो फार्मूला है वो यही है कि 100 में से 85% घोटाला करो, 15% जिसके लिए योजना बनाओ उस तक पहुंचाओ। ये स्वयं श्री राजीव गांधी जी संसद में खड़े होकर के कहे थे कि हम दिल्ली से 1 रुपया भेजते हैं तो जहां भेजते हैं वहां 15 पैसा पहुंचता है। तो राशन भी ये 10 किलो भेजेंगे, जिनके पास पहुंचना वहां 1.5 किलो पहुंचेंगे। भ्रष्टाचारी लोग हैं, देश को लूटने वाले लोग हैं, देश की अर्थव्यवस्था को खोखला करने वाले लोग हैं। विकसित भारत जो 2047 तक बनाने का आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने लक्ष्य रखा है, ये तो अब तक बन जाना चाहिए था। 2024 में जो मु-, मुझे जानकारी है अंदरूनी, उसके हिसाब से स्वयं प्रियंका गांधी जी चाहती कि राहुल गांधी जी हार जाएं और यह दोनों भाई बहन में आंतरिक युद्ध चल रहा है। अमेठी तो हम जीत चुके हैं, जीतने ही जा रहे हैं। रायबरेली में इस बार श्री राहुल गांधी जी जो अमेठी छोड़ करके आए हैं, यहाँ से हरा करके UTTAR PRADESH से सदा के लिए विदा करने का जनता ने फैसला कर लिया है।
चलिए, ये सफ़र जारी रहेगा और आगे भी कई सवाल हैं, उनके जवाब हम डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य से लेंगे। तब तक के लिए आइए मेरे साथ। इस वक्त हम लोग एयरपोर्ट पर पहुंच चुके हैं। यहां से सीधे रायबरेली और उसके बाद फिर प्रतापगढ़ जो है वो हेलीकॉप्टर लैंड करेगा और उनके साथ तमाम जो है वो बातें भी होंगी। आ, सर, आ, आप लोगों ने इतना प्रचार किया, सारी चीज़ें देखी, तो इस बार जो बातें निकल कर आ रही हैं प्रधानमंत्री जी के नाम पर, तो उन बातों में कितनी सच्चाई सर देख पा रहे हैं?
100% सच्चाई है, 100% कमल खिल रहा है, 100% भाजपा गठबंधन यूपी की सभी 80 सीटें जीत रहा है और देश में 400 पार का जो लक्ष्य है उसे निश्चित तौर से भारतीय जनता पार्टी गठबंधन प्राप्त करेगा। तीसरी बार प्रचंड बहुमत से मोदी सरकार बनेगी।
प्रधानमंत्री जी भावुक हो गए कल, ये देखा गया, वहां पर बनारस में थे तो भावुक हो गए, उसको लेकर भी विपक्ष कहीं ना कहीं जो है वो मजाक बनाने का काम कर रहा है सोशल मीडिया पे।
देखिए, विपक्ष भावनाओं को नहीं समझता है, विपक्ष गरीबी के दर्द को नहीं समझता है, विपक्ष मोदी जी का जो संघर्षमय जीवन है उसको समझता नहीं है। देश की जनता समझती है, देश की जनता आशीर्वाद देती है।
विजयी, वो हमारी सबसे बड़ी ताकत है जी। धन्यवाद।
चलिए ठीक है, आप देख सकते हैं कि अब यहाँ से आगे की जो सफ़र है वो शुरू होने जा रहा है और हाँ होने जा रहा है और बस यहाँ पर हम बैठेंगे और उनसे बात भी करेंगे। सर, Akhilesh Yadav को लेकर जो आप लोगों का क्या परसेप्शन है, आप क्या सोचते हैं, क्योंकि बड़े आरोप लगाते हैं।
Akhilesh Yadav जी जो सियासत में हैं वह विरासत के कारण से है, संघर्ष के कारण नहीं है। यही हाल उनके दोस्त श्री राहुल गांधी जी का है। वो संघर्ष की वजह से नहीं, वो विरासत में राजनीति प्राप्त किए हैं। जो संघर्ष से राजनीति के किसी मुकाम को हासिल करता है उसे देशवासियों का दर्द, प्रदेशवासियों का दर्द पता होता है, समस्याओं का व्यवहारिक ज्ञान होता है। ये सब व्यवहारिक ज्ञान से बहुत दूर हैं। चांदी का चम्मच लेकर के पैदा हुए लोग गरीबों का, किसानों का, नौजवानों का, महिलाओं का, जो भी उनकी समस्याएं उनको नहीं समझ सकते।
अखिलेश जी का एक वीडियो आपने देखा होगा जिसमें वो पोलिंग बूथ पे गए थे और कहा कि अब हमको देख के गुंडे भाग गए।
<laughs> देखिए, वो गुंडा, गुंडों, अपराधियों, माफियाओं के सरगना हैं।
आपने
बूथ कब्जा करके Samajwadi Party चुनाव जीतती थी। अब बूथ कब्जा करने वालों को ठीक कर दिया गया है, जेल भेज दिया गया है या सुधार दिया गया है। अब बूथ कब्जे हो नहीं सकते, इसलिए Samajwadi Party जीत नहीं सकती।
शुक्रिया। आपने सुना डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य जी को, उन्होंने बहुत सारी बातें कही और साफ तौर पर कहा कि भाजपा इस बार प्रचंड बहुमत से जीतने जा रही है। कैमरामैन अरविंद के साथ सीमाब नकवी, Bharat Samachar, लखनऊ।